अगर आपके Hdfc Bank के अकाउंट से ईसीएस मैंडेट से पैसे कट रहे हैं, ऑटो पेमेंट या ऑटो डेबिट हो रहे, तो इसको आप कैंसिल कर सकते हैं, जिससे आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक कोई भी पैसे नहीं कटेंगे। इसके लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। क्या होता जब हमारे Hdfc Bank के अकाउंट से ईसीएस मैंडेट से पैसे कटते रहते हैं तो हमारे अकाउंट का बैलेंस माइनस होता रहता है। ईसीएस भी एनएसीएच की तरह ही काम करता है, जिसमें किसी भी तरह के ईएमआई, बीमा प्रीमियम, बकाया bill, telephone bill, tax, mutual fund, SIP इत्यादि का पेमेंट ऑटोमेटिक आपके Hdfc Bank के अकाउंट से तय समय पर हो जाता है और आपके Hdfc Bank के अकाउंट से पैसे कट जाते हैं। अगर आपने किसी भी तरह के ईएमआई, बीमा प्रीमियम, बकाया bill, telephone bill, tax, mutual fund, SIP इत्यादि इनमें से किसी में भी आपने ईसीएस मैंडेट की अनुमति दी है तो आपके Hdfc Bank account से ऑटोमेटिक पैसे कटते रहेंगे जब तक आप इसको कैंसिल नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर आपने गलती से किसी मोबाइल एप्लीकेशन में सेटअप कर ईसीएस मैंडेट की अनुमति दी है तो आपके Hdfc Bank के अकाउंट से ऑटोमेटिक पैसे कटते रहेंगे। अब बात कर लेते हैं ईसीएस मैंडेट को कैंसिल करने के लिए आपको अपनी पासबुक लेकर अपने Hdfc Bank जाना होगा और वहां पर आपको उन्हें बताना है कि सर हमारे अकाउंट से ऑटोमेटिक पैसे कट रहे हैं, जो भी जिस तरीके से आपके पैसे कट रहे हों, जो भी दिक्कत हो आपको उन्हें बता देना है। उसके बाद में वह चेक करके आपको बता देंगे कि आपके पैसे क्यों कट रहे हैं या किस लिए कट रहे हैं। पहले तो आप अच्छे से समझ लें, समझने के बाद में आप उनसे बंद करने के लिए कह सकते हैं। वह आपसे जो भी डॉक्यूमेंट्स या कागज एप्लीकेशन मांगे आपको उन्हें दे देना है। आपके Hdfc Bank के अकाउंट से ईसीएस से ऑटोमेटिक पैसे कटने बंद हो जाएंगे। इस प्रकार से आप ईसीएस मैंडेट को बंद कर सकते हो। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।